Hello students, welcome to SAAVAL CLASSES. कैसे हो आप लोग सभी? मेरा नाम है दीपक कुमार। आज लेक्चर नंबर नाइन में हम लोग मिशन Ward Attendant में साइंस सब्जेक्ट में अगला चैप्टर डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है साउंड, जिसका नाम है ध्वनि। सो, अगर मेरी आवाज़ आप लोगों तक बिल्कुल ठीक आ रही हो, एक बार मुझे कमेंट करके बताएं। स्टार्ट करें हम लोग हमारे आज के सेशन को। आज हमारे पास पूरे सतारह क्वेश्चन है। बहुत बढ़िया से साउंड चैप्टर वेव मोशन के सतारह क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ पंजाबी मीडियम में बढ़िया से बनाकर। तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं चाहता हूं कि अगर कोई स्टूडेंट्स नया हो तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, ताकि Ward Attendant से रिलेटेड हर ऑफिशियल इंफॉर्मेशन सब तक सबसे पहले आप तक पहुंचे। स्टूडेंट, SAAVAL CLASSES की तरफ से Paid Group ऑलरेडी बारह अक्टूबर से स्टार्ट हो चुके हैं Ward Attendant के। जिन्होंने अभी तक ज्वाइन नहीं किए वो आज ही ज्वाइन कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं हमारे सबसे पहले क्वेश्चन के साथ। तो सबसे पहला क्वेश्चन है जी आप लोगों के सामने, ਧੁਨੀ ਨੂੰ ਨਾਪਣ ਦੀ ਸਹੀ ਇਕਾਈ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ध्वनि को कौन सी इकाई के अंदर मेजरमेंट की जाती है? साउंड, साउंड होती है ना, साउंड, साउंड की मेजरमेंट कौन सी इकाई में होती है? चार ऑप्शंस आप लोगों के सामने लिखे हैं, चारों ही डेसिबल है। डीबी, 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 सबका मतलब डेसिबल है। ध्वनि कितनी पावरफुल है उसको डेसिबल में मेजर किया जाता है। ये हमेशा छोटा डी और बड़े बी के साथ ही लिखा जाता है। हमेशा छोटा डी और बड़ा बी ही सही होएगा, कभी बड़ा डी बड़ा बी या इस तरह से बाकी सब नोटेशंस गलत है। साउंड की इंटेंसिटी, ध्वनि ਦੀ ਤੀਵਰਤਾ ਨੂੰ डेसिमल ਵਿੱਚ ਹੀ मेजर किया जाता है। जैसे मैं बोल रहा हूं दीपक, मान लो ये पंद्रह डेसिमल है, दीपक ये पैंतीस डेसिमल है, तो आवाज जितनी ऊंची होती जाएगी डेसिबल उतने बढ़ते जाएंगे। बी राइट आंसर है जी। चलो आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन। प्रकाशी तरंगा हन, प्रकाशी तरंगा मतलब लाइट वेव, जो सूरज से जो लाइट हमारी धरती की तरफ जो आ रही है, जो लाइट है वो लाइट क्या है? एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है या एक ट्रांसवर्स वेव है या बोथ ए एंड बी है या इन्हां विचों कोई नहीं। तो प्रकाशी तरंगा जो प्रकाश होता है वो एक ट्रांसवर्स वेव है। ट्रांसवर्स वेव ਉਹ ਤਰੰਗਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਟਰੈਵਲ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ट्रांसवर्स वेव भी है, हाँ, तो वो ट्रांसवर्स ही होती है जी। इसका राइट आंसर बी आएगा। प्रकाशी तरंगा ਸਿਰਫ ਤੇ ਸਿਰਫ ट्रांसवर्स वेव ਨੇ, वो लॉन्गिट्यूडनल वेव नहीं है। ए आंसर इसका गलत होएगा सौ परसेंट। इसका राइट आंसर आएगा जी बी।
Light is a transverse wave, sound is a longitudinal wave. चलो बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आगे। हमारा तीसरा क्वेश्चन, ਟਰਾਂਸਵਰਸ ਤਰੰਗਾਂ ਵਿੱਚ ਮਾਧਿਅਮ ਤੇ ਕਣ ਤਰੰਗ ਸੰਚਾਰ ਦਿਸ਼ਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਪਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਕਿਹੜੀ ਦਿਸ਼ਾ ਵਿੱਚ? ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਟਰਾਂਸਵਰਸ ਵੇਵ ਕਿਸੇ ਮੀਡੀਅਮ ਵਿੱਚੋਂ ਟਰੈਵਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, मान लो हवा में से ट्रैवल हुई, तो जो हवा के कण थे वो जो वाइब्रेट होंगे वो इस तरह से वर्टिकली वाइब्रेट होंगे या पैरेलल वाइब्रेट करेंगे या उलट दिशा में वाइब्रेट करेंगे। तो इसका राइट आंसर है परपेंडिकुलर, ਲੰਬ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵਾਈਬ੍ਰੇਟ ਕਰਨਗੇ। जैसे वेव्स, वेव अगर ट्रांसवर्स ऐसे गई तो कण उसके इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में इस तरह से वाइब्रेट करेंगे ऊपर नीचे। तो इसका राइट आंसर ए आएगा, बिल्कुल सही आंसर है। चौथा क्वेश्चन देखो, वैक्यूम ਵਿੱਚ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਗਤੀ ਕਿੰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ? वैक्यूम क्या होता है जी? वैक्यूम का मतलब होता है जहां कुछ ना हो, हवा भी नहीं है, पानी भी नहीं है, कोई गुरुत्वाकर्षण, कोई अर्थ की ग्रेविटी फोर्स भी नहीं है। वैक्यूम मतलब बिल्कुल खाली। ਵੈਕਿਊਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਊਂਡ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਪੀਡ ਹੋਊਗੀ ਉਹ ਜ਼ੀਰੋ ਹੋਊਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਧਵਨੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਊਂਡ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਮਾਧਿਅਮ ਦੀ ਲੋੜ ਪੈਂਦੀ ਹੈ। ਵੈਕਿਊਮ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਮਾਧਿਅਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਤਾਂ ਵੈਕਿਊਮ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਉਹਦੀ ਵੈਲੋਸਿਟੀ ਹੋਊਗੀ ਜ਼ੀਰੋ। ਤਾਂ ਰਾਈਟ ਆਂਸਰ ਹੈ ਜੀ ਏ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਨੈਕਸਟ ਪੰਜਵਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਵੇਖੋ ਜੀ ਸਾਰੇ ਜਣੇ। ਪੰਜਵਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਸੁਣਨ ਯੋਗ ਆਵਾਜ਼ ਦੀ ਰੇਂਜ ਕੀ ਹੈ? ਸੁਣਨ ਯੋਗ ਆਡੀਬਲ ਰੇਂਜ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਹਿਊਮਨ ਆਡੀਬਲ ਰੇਂਜ। ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਣ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਆਡੀਬਲ ਰੇਂਜ ਹੈ ਉਹ 20 ਹਰਟਜ਼ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 20 ਕਿਲੋ ਹਰਟਜ਼ ਹੈ। This is human audible range. ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਕੰਨ, the ear of a human body can listen from 20 hertz to 20 kilohertz. तो राइट आंसर इसका क्या आएगा जी? ए आएगा, बिल्कुल सही। नेक्स्ट छेवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पेंडुलम ਹੌਲੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਬਾਅਦ ਰੁਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ? मान लो एक घड़ी का पेंडुलम है, ऐसे हिलता है ना वो, पहले तो वो चलता चलता धीरे हो गया, धीरे होता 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 रुक गया। इसके कारण क्या है? ए कारण ਹਵਾ ਦੀ ਰਗੜ ਕਰਕੇ, ਜਦੋਂ ਪੈਂਡੂਲਮ ਹਵਾ ਦੇ ਨਾਲ ਰਗੜ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਕਾਰਨ ਹੈ, ਜਾਂ ਬੀ ਧਰਤੀ ਦਾ ਗੁਰੂਤਵਾਕਰਸ਼ਣ ਬਲ, ਗੁਰੂਤਾ ਬਲ ਉਹਨੂੰ ਆਪਦੇ ਵੱਲ ਖਿੱਚਦਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਸੀ ਉਹਦੇ ਆਪ ਦਾ ਪੁੰਜ ਇੰਨਾ ਭਾਰਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਰੁਕ ਗਿਆ, ਜਾਂ ਡੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਾਰਨ। ਤਾਂ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਹੈ ਜੀ ਡੀ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਾਰਨ, ਹਵਾ ਦੀ ਰਗੜ ਕਰਕੇ ਵੀ, ਧਰਤੀ ਦੀ ਗੁਰੂਤਵਾਕਰਨ ਕਰਕੇ ਵੀ, ਉਹ ਆਪਦੇ ਪੁੰਜ ਕਾਰਨ ਵੀ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਾਰਨ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਪੈਂਡੂਲਮ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਹੌਲੀ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਰੁਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ठीक है जी, राइट आंसर सिक्स्थ का राइट आंसर आएगा डी। चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। सातवां क्वेश्चन देखो, ध्वनि तरंगा हन, ध्वनि तरंगा जो साउंड वेव्स है ये क्या है? क्या ये ट्रांसवर्स वेव है, क्या ये लॉन्गिट्यूडनल वेव है, या ये बिजली चुंबकी तरंगा ने, या साउंड कुछ नहीं? राइट आंसर क्या आएगा? Sound is a longitudinal wave. Light is transverse whereas sound is longitudinal. Right answer इसका आएगा जी बी आएगा। ध्वनि जो है, साउंड जो है वो एक लॉन्गिट्यूडनल वेव है। ठीक, नेक्स्ट, इंफ्रासोनिक तरंगा दी आवृत्ति किन्नी होंदी है? देखो ह्यूमन ऑडिबल रेंज 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक हम लोग बोल और सुन सकते हैं। जिसकी वैल्यू 20 हर्ट्ज से कम होती है वो इंफ्रासोनिक होती है। आठवें का राइट आंसर आएगा ए। इंफ्रासोनिक ਉਹ ਤਰੰਗਾਂ ਨੇ ਜਿਹਦੀ ਵੈਲਿਊ 20 ਹਰਟਜ਼ ਤੋਂ ਵੀ ਘੱਟ ਹੋਵੇ। ਤੇ ਨਾइन्थ क्वेश्चन क्या है? अल्ट्रासोनिक ਜਿਹਦੀ 20,000 ਹਰਟਜ਼ ਤੋਂ ਵੱਧ फ्रिक्वेंसी ਹੋਵੇ, तो इसका तो इसका आंसर भी क्या आएगा? A, greater than 20 kilo hertz. ਜੇ ਆਵਰਤੀ ਜਾਂ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀ 20 ਕਿਲੋ ਹਰਟਜ਼ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਅਲਟਰਾਸੋਨਿਕ ਹੈ, ਤੇ ਜੇਕਰ ਉਹ 20 ਹਰਟਜ਼ ਤੋਂ ਘੱਟ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਇਨਫਰਾਸੋਨਿਕ है। जो सोनिक होता है ये एक लैटिन भाषा का शब्द है और इसका मतलब होता है साउंड, इसका मतलब होता है ध्वनि। दसवें क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं जी हम लोग। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਆਵਰਤੀ ਮਨੁੱਖੀ ਕੰਨ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦਾ? इनमें से कौन सी फ्रीक्वेंसी है जो कि एक इंसान का कान नहीं सुन सकता? 50 हर्ट्ज, 500 हर्ट्ज, 5000 हर्ट्ज या 50,000 हर्ट्ज। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਹੜੀ ਫ੍ਰੀਕੁਐਂਸੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਕੰਨ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦਾ? 50,000 हर्ट्ज। ये 20 किलो हर्ट्ज से ज़्यादा होगी ना, ये इंसान का कान कभी नहीं सुन सकता। बाकी ह्यूमन ऑडिबल रेंज के अंदर अंदर आती है। तो दसवें का भी राइट आंसर क्या आएगा जी? दसवें का राइट आंसर जो बिल्कुल सही आने वाला है वो हमारे सामने डी आंसर है ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਆਵਰਤੀ ਮਨੁੱਖੀ ਕੰਨ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦਾ? ਡੀ, 50,000 ਹਰਟਜ਼ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਸਕਦਾ।
नेक्स्ट ग्यारहवां क्वेश्चन ਵੇਖੋ, ਸਰਲ ਪੈਂਡੂਲਮ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਿੰਪਲ ਪੈਂਡੂਲਮ ਆਖਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਸਿੰਪਲ ਪੈਂਡੂਲਮ ਦੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਥਿਤਿ ਊਰਜਾ ਕਿਹੜੇ ਪੁਆਇੰਟ ਤੇ ਹੋਊਗੀ? एक पेंडुलम, वो घड़ी के नीचे पेंडुलम होता है ना, ये घड़ी वाला पेंडुलम ऐसे चलता है और ऐसे आ जाएगा इस तरह से। ये जीरो पॉइंट है, ए पॉइंट से पेंडुलम घूम के कहाँ गया, बी पॉइंट पर। ये इसकी बीच वाली पोजीशन है, तो ए पॉइंट से पेंडुलम चल के बी पॉइंट के ऊपर आ गया। तो ये जो ਸਿਰਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ इसकी ज़मीन से हाइट सबसे ज़्यादा होएगी, इसीलिए यहाँ पोटेंशियल एनर्जी भी सबसे ज़्यादा होएगी। तो in the in in the ends, ठीक है, एंड्स में, एंड्स जो है ना, एंड्स, उसमें पेंडुलम सबसे ऊंचा होता है, धरती से हाइट सबसे मैक्सिमम होएगी। तो इसका राइट आंसर आएगा ए, बी नहीं आएगा जी, इसका राइट आंसर ए आएगा। नेक्स्ट बारहवां क्वेश्चन देखते हैं, ਆਵਾਜ਼ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੇਜ਼ ਕਿਸ ਮਾਧਿਅਮ ਵਿੱਚ ਚੱਲਦੀ ਹੈ? ਚਾਰ ਮਾਧਿਅਮ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਧਾਤ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮੈਟਲ ਆਖਦੇ ਹਾਂ, ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਵਾਟਰ ਹੈ, ਗੈਸਿਸ ਮਤਲਬ ਗੈਸਿਸ ਜਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ। ਮੈਕਸਿਮਮ ਸਪੀਡ ਆਫ ਸਾਊਂਡ ਕਿੱਥੇ ਹੋਊਗੀ? ਮੈਟਲ ਵਿੱਚ। मेटल, क्योंकि मेटल में उसको मीडियम बेटर मिलता है, एज ए रिजल्ट वो बेटर ट्रेवल करती है। इसका राइट आंसर आएगा ए, मेटल विच। तेरहवां क्वेश्चन देखो जी, सेकंड पेंडुलम ਦਾ ਸਮਾਂ अंतराल है। सेकंड पेंडुलम, एक जो सेकंड पेंडुलम होता है वो इधर से इधर वापिस आता है, कितनी देर के अंदर आता है जी? दो सेकंड के अंदर, एक सेकंड जाने का, एक सेकंड आने का। तो सेकंड पेंडुलम की जो टाइम ड्यूरेशन होती है वो टू सेकंड की होती है, हमेशा याद रखना। बहुत बढ़िया। फोर्टीन्थ क्वेश्चन देखो, ਗੂੰਜ ਸੁਣਨ ਲਈ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਦੂਰੀ ਕਿੰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ? गूंज, गूंज मतलब इको। आपके एक कमरे में बोलते हो फिर आपको आपकी आवाज वापस रिपीट होती है, तो कम से कम गूंज के लिए सतारह मीटर की दूरी चाहिए। राइट आंसर है सेवनटीन मीटर। ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਗੂੰਜ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਸਤਾਰਾਂ ਮੀਟਰ ਦੀ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਦੂਰੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਪੰਦਰਵਾਂ ਕੁਐਸਚਨ, ਸੋਨਾਰ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤ, ਜਿਹੜਾ ਸੋਨਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਸੋਨਾਰ ਉਹ ਕਿਸ ਸਿਧਾਂਤ ਉੱਤੇ ਚੱਲਦਾ ਹੈ? ਸੋਨਾਰ ਯਾਨੀ ਸਾਊਂਡ ਨੈਵੀਗੇਸ਼ਨ ਐਂਡ ਰੇਂਜਿੰਗ, ਉਹ ਗੂੰਜ ਦੇ ਸਿਧਾਂਤ ਉੱਤੇ ਚੱਲਦਾ ਹੈ। गूंज, सोनार में से तरंगे निकलेंगी, किसी अनवांटेड ऑब्जेक्ट के टकराएंगी और वापस आएंगी। तो गूंज जो कंपन है, जो रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड है, उस प्रिंसिपल के ऊपर सोनार काम करता है। समुद्री जहाजों के नीचे यंत्र लगा होता है जो कि एक अनवांटेड ऑब्जेक्ट पानी के अंदर आइडेंटिफाई करता है। वो पंद्रहवें क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर आएगा जी बी।
सोलहवां क्वेश्चन देखो, ध्वनि तरंग विच लंबाई होवेगी, साउंड वेव्स विच जेह्ड़ी लंबाई होवेगी वो किन्नी होगी? साउंड वेव विच लंबाई होगी या साउंड वेव में एनर्जी होती है। जो ध्वनि तरंगा है ना, जो ध्वनि तरंगा जो चलती है इस तरह से हवा पे प्रेशर डाल के चलती है एंड they carry energy, वो आपदे विच ऊर्जा लेके चलदियां ने। राइट आंसर है ए। सतारवां और लास्ट क्वेश्चन देखो जी, आम मनुखी ਕੰਨ ਦੀ ਸੁਣਨ ਦੀ ਸਮਰੱਥਾ ਕੀ है? इसको हम लोग परसिस्टेंस ऑफ साउंड भी बोलते हैं। अभी जैसे मान लो मैं कोई आवाज सुन रहा हूं, दीपक, ये मैंने सुनी, उधर से किसी और ने बोला दीपक, तो पहले बंदे की आवाज मेरे कान के पर्दे पे पड़ी, फिर दूसरे बंदे की आवाज मेरे कान के पर्दे पे पड़ेगी, मेरे कान का पर्दा हिलेगा रुकेगा, फिर दूसरी आवाज की वजह से हिलेगा ना, पॉइंट वन सेकंड तक वो रहती है। जो आवाज मेरे कान को सुनगी ना एक बार, वो पॉइंट वन सेकंड तक तो सुनेगी सुनेगी, उसके बाद अगली आवाज आएगी। तो इसका राइट आंसर क्या आएगा जी? बिल्कुल बी आंसर आएगा। तो ये थे जी हमारे क्वेश्चन, सतारह क्वेश्चन। चैप्टर का नाम था साउंड, ध्वनि। अब अगला चैप्टर हमारा आएगा न्यूक्लियाई, वो हम लोग कल करेंगे, परमाणु बम से रिलेटेड। उसके क्वेश्चंस हमारे पास कल आएंगे। कल हमारा लेक्चर नंबर होगा दसवां, दसवें लेक्चर के अंदर हम लोग वो सब पढ़ेंगे। हाँ जी, गुड इवनिंग। तो उम्मीद करता हूँ सा-, सारों को समझ लग गया होगा। फिजिक्स के नौ के नौ चैप्टरों की में से पाँच छः चैप्टर्स की पीडीएफ मैं आपको शेयर कर चुका हूँ, चार चैप्टर्स की और रहेगी, ये सारी कल आप लोगों को मिल जाएगी स्टूडेंट्स। Thank you. तो Ward Attendant का बैच अपना Paid Group चल रहा है, इसमें हर रोज पाँच लेक्चर लग रहे हैं, डेली चार घंटे कोचिंग होती है, छह अलग अलग टीचर हैं, एमसीक्यू नोट्स मिल रहे हैं, दो महीने के लगभग कोचिंग है, पांच मॉक टेस्ट है और बैच आप लोग ज्वाइन करो। हमारे जो कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं वो आप लोग नोट डाउन कर लो, nine five six nine three double six one double zero, double nine triple eight three two three nine two. हाँ जी, टाइमिंग अपनी हर रोज की यही होती है स्टूडेंट्स। आज तक मैंने Ward Attendant का ग्रुप हमेशा सात बजे ही लगाया है, ना इससे पहले ना इसके बाद में। तो ये Ward Attendant का ग्रुप होता है। यूट्यूब पे भी आपको ओपनली उसका वो नोटिफिकेशन आ ही जाता होगा जब ये अपने ये लाइव होता है। रोज का सात बजे का टाइम है। ये है कि सम टाइम क्लास बीच में नहीं होती मेरी, पर जब भी लगती है सात बजे ही लगती है। ये Ward Attendant की सात बजे का टाइम है। चलो thank you students, मिलते हैं फिर एक ब्रेक के बाद। Bye, take care, thank you.